हेलो फेंट्स हम पढ़ रहे हैं PLSQL टुटोरियल स्रीज और PLSQL टुटोरियल स्रीज के आज यह इस वीडियो में हम लोग डिसकस करने वाले हैं कंडिशनल ब्रांचिंग स्टेट्मेंट के सेकेंड टाइफ इफ एल्स स्टेट्मेंट के बारे में सो फ्रेंट्स मैं हूर अभी भारदवाज और आप देख रहे हमारा यूट्यूब चैनल टेक्निकल नोट्स सो फ्रेंट्स चली सुरू करते हैं देखें जैसे कि मैंने आपको पिछली टुटोरियल में इफ स्टेट्मेंट के बारे में पढ़ाया था इफ एल्स स्टेट्मेंट भी यह सेम आपको वैसे ही यूज करना है बस थोड़ा सा एडवांस फॉर्म है इफ स्टेट्मेंट का क्योंकि इसमें इफ स्टेट्मेंट के साथ हम एक एल्स स्टेट्मेंट को यूज करते हैं जिसे से ये थोड़ा सा advance बन जाता है, ये भी एक same वही condition statement है, जहां हम if के साथ एक condition देते हैं, जिसमें condition के true होने पे if का true part, और condition के false होने पे else statement का जो false part statement होता है, वो statement execute होता है, चली हम इसे flow chart के तुरू समझते हैं, और इसके syntax के तुरू समझते हैं, ये आप if else statement को program में कैसे use कर सकते हैं, देखें से सबसे पहले यहां पर flow chart दिया हुआ है, flow chart में आप देखेंगे तो program आप start करेंगे, program को start करने के बाद आप program में एक condition देंगे, ठीक है, if के साथ एक condition देंगे, condition या तो true होगा या तो false होगा, तो condition के true होने पे, हमारा जो if statement का true block है, जो true statement है, वो statement हमारा execute हो जाता है, देर वो if statement से बाहर चला जाता है, बट अगर आपका दिया गया condition false होता है, तो ये program से बाहर ना जाकर के, जो false statement होता है, else block के अंदर, तो वो वाला statement हमारा execute होता है, ठीक है, so friends यह हमारा if false statement है देखे, difference ज्या होता है, मैं आपको फिर से दिखाता हूँ देखे, simple if statement का block diagram है, flow chart है जिसमें आप देखे कि condition के true होने पे statement execute हो रहा है condition के false होने पे statement से, if statement से बाहर चला जा रहा है but इसमें क्या होता है, condition के true होने पे तो if statement execute होता ही है but condition के false होने पे, वो सीधा else में जाता है और else statement का जो block है, वो execute हो जाता है ठीक है, फिर वो if statement से बाहर चला जाता है कैसे यूज़ करना है, देखे, syntax बताया हुआ है पहले आपको if के साथ एक condition देना है, then लिखना है इसके बाद if के बाद जो पहला block है, यह है if का true block तो यहां पर आप वो statement लिखेंगे, जो condition के true होने पे एक्जिक्यूट होगा अगर मालीज़ यहां पर लिखा के condition false हो जाता है तो वो if statement directly jump कर जाएगा else में और else statement का यह जो false block है यह वाला block हमारा execute हो जाएगा और output डिस्प्ले करेगा ठीक है, तो friends यह है if else statement का syntax और यह है उसका flow chart चलिए मैं आपको बताता हूँ, प्रोग्राम में आप if else statement का कैसे यूज़ कर सकते है तो friends देखते हैं, इसके लिए देखे जैसे यही प्रोग्राम है अभी जो मैं आपको if statement के अंदर पढ़ाया था तो यहाँ पर क्या हो रहा था, यहाँ पर लिखे हम लोग ने एक variable बनाए a जो की integer type का है और a की value में यहाँ provide की यहाँ 10 और यहाँ पर हम condition क्या दे रहे हैं कि a greater than equal to 10 है मतलब अगर a की value 10 से greater होती है या equal होती है तो condition हमारा true होगा और यहाँ पर print होगा कि a is greater than or equal to 10 बट अगर माली जे condition false हो रहा था तो वो सीधा if statement से बाहर चला जा रहा था और हमको output में print हो रहा था outside the if statement देखी अब मैं यहाँ पर use करने वाला हूँ else statement ठीक है और else statement में हम लोग यहाँ पर वापस से इस line को use कर लेते हैं यह copy किये यहाँ पर paste कर देते हैं और यहाँ पर मैं use कर ले रहा हूँ अगर माली जे condition false हुआ तो यहाँ पर print हो जाएगा a is less than ठीक है less than or equal to b अगर greater हुआ तो यहाँ print होगा a is greater than or equal to b अगर condition false हुआ तो यहाँ पर print हो जाएगा a is less than or equal to 10 ठीक है 10 से compare कर रहे हैं तो 10 तो देखिए condition जब true होगा तो यह first block execute होगा अगर condition false होगा तो वह else में जाने के पाद जो second block है यह वाला block execute होगा ठीक है तो देखिए इसी code को मैं यहाँ से वापस से copy करके mysql कमार लाइन पर मैं यहाँ पर इसको reuse कर लेता हूँ ठीक है paste किये then enter करते हैं तो आप देखिए आपको output में क्या print हो रहा है a is less than or equal to 10 तो देखिए a की value है 8 तो condition दे रहे हैं कि जो a है वो greater हो या equal हो 10 से तो a की value है 8 तो 8 ना तो 10 से greater होता है ना तो equal होता है condition हमारा यहाँ पर क्या हो जा रहा है false तो condition के false हो जाने पर देखिए यह पहला true block है यह execute नहीं हो रहा है कहां जा रहा है सीधा else में और else का यह जो second block है कि a is less than or equal to 10 तो यह वाला message देखिए आपको output में print हो रहा है तो जो भी outside statement है उसके बाद वो outside का statement हमारा execute हो जाता है ठीक है चलिए मैं आपको फिर से दिखाता हूँ अभी देखिए मैं condition को मालेचे यहाँ पर true कर लेता हूँ यहाँ पर value देता हूँ 12 तो देखिए 12 यहाँ पर condition हमारा true हो जाएगा क्योंकि 12 तो 10 के equal नहीं होता है बट greater होता है तो यहाँ पर हमारा condition true होगा condition के true होने पर if के अंदर आएगा यह जो first block है यह वाला block execute होगा उसके बाद वो if statement से बाहर जाएगा then outside the if statement यह वाला statement print होग then enter करते हैं अब देखिए आपको output में क्या print हो रहा है कि a is greater than or equal to 10 क्यों क्योंकि यहाँ पर दियागा condition हमारा true हो जा रहा है a की value है 12 तो 12 प्रेंट से greater होता है condition true हो गया तो हमको print हो रहा है a is greater than or equal to 10 तो friends यह देखिए print हो गया then है यहाँ आपमारा output जो भी statement है वो also हमें कुछ ना कुछ output डिस्प्ले होता है ठीक है यह तो इसकी through हम लोग यहाँ पर प्रोग्राम में condition दे सकते हैं so friends I hope आपको if else statement का सारा concept clear हो गया होगा अगर आपको आज का यह वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक कर लिजा ज्यादा ज्यादा सेयर करिए अगर आपने हमारे चैनल को अपते सब्सक्राइब नहीं किया है तो टेक्निकल नोट्स को सब्सक्राइब बटन फिक प्लिक करके सब्सक्राइब कर लिजिए और आने वाले वीडियो को देखना बिलकुल न बुलिए so friends thank you for watching this video बाइ और आने हमारे ज्यादा झाले वीडियो कर आपने हमारे चैनल कर दोड़ने हमारे लिजा देखने हमारे लिएकार